Hello everyone, good morning all of you. <clears throat> आप सभी लोगों का nishantgsreserchcentre में स्वागत है। और आज से हम लोग जो है क्लास ट्वेल्थ MATHEMATICS शुरू कर रहे हैं और ये हमारा फर्स्ट लेक्चर है। और इस फर्स्ट लेक्चर में मैं आपको जितने भी महत्वपूर्ण अवकलन के सभी सूत्र हैं उन सभी सूत्रों को आज मैं बताने वाला हूँ। तो आप लोग बने रहेंगे और अंत तक देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होगा यह लेक्चर आपके लिए, क्योंकि हमें पता है कि जब तक हम लोग गणित के उन सूत्रों को समझेंगे नहीं तब तक जो है गणित को अच्छे से समझना बहुत ही मुश्किल है। तो पहले उन सूत्रों को अच्छे से समझ लेना चाहिए, <clears throat> क्योंकि वो सूत्र ही होते हैं जो गणित को सरल बना देते हैं। तो देखिए, अवकलन का जो पहला सूत्र है वो मैं आपके सामने लिख रहा हूँ, आप लोग अच्छे से देखिएगा। इसका जो पहला फार्मूला होता है वह मैं ले रहा हूँ x raise to the power n का। तो x raise to the power n का जैसे हम लोग डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x, तो ये आपको रिजल्ट देगा n x n minus one. बहुत ही काम का सूत्र है। इसी के साथ दूसरा सूत्र आपको बता रहे हैं। दूसरा फार्मूला होता है, अगर कोई कांस्टेंट टर्म है, जैसे मान लीजिए y बराबर c करके कोई फंक्शन दिया है, तो इसका जब x के सापेक्ष करेंगे अर्थात d y by d x करेंगे तो ये आपको क्या मिलेगा, शून्य मिलेगा। इसका जो थर्ड फार्मूला होता है वो ये है, अगर a to the power x है तो इसका जो डिफ्रेंशिएट होगा वो हो जाएगा आपका, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ d y by d x, अगर ये y बराबर करके मान लेते हैं दे दिया है, ये भी मान लेते हैं y बराबर करके दिया है, तो y बराबर a to the power x है, तो इसका जब डिफ्रेंशिएट करेंगे x के सापेक्ष में तो d y by d x equal to a to the power x log a base e। अगला फार्मूला फोर्थ नंबर का, y बराबर साइन x, तो इसका जब डिफ्रेंशिएट होगा तो d y by d x ये बदल जाएगा साइन का किसमें, कॉस x में। पांचवा जो सूत्र है इसका Y बराबर यदि मान लीजिए दे दिया है टेन एक्स, तो टेन एक्स का जो सूत्र होता है d y by d x, यानी टेन एक्स का जो डिफ्रेंशिएट होता है वो होता है सेक स्क्वायर एक्स में। तो ये कुछ सूत्र हैं जो बहुत काम के हैं और सबसे पहला काम यही होना चाहिए कि इन सभी सूत्रों को हम लोग अच्छे से याद कर लें। छठा नंबर का सूत्र मैं ले रहा हूँ, y बराबर अगर मान लीजिए सेक एक्स है तो इसका जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y by d x बराबर सेक एक्स का हो जाता है sec x into tan x हो जाता है। इसका सातवां फार्मूला, अगर y बराबर साइन यूनिवर्स एक्स कुछ ऐसे दे दिया है तो इसका जब डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x तो ये साइन इनवर्स एक्स का हो जाता है one upon under the root one minus x square. इसी के साथ आठवां फार्मूला, y बराबर टेन यूनिवर्स एक्स, इसका जो डिफरेंशिएट होता है d y by d x tan inverse x का होता है one upon one plus x square. अगला जो सूत्र है नाइन नंबर, वो है y बराबर सेक यूनिवर्स एक्स, तो सेक यूनिवर्स एक्स का होता है d y by d x, इसका जब करेंगे तो ये हो जाता है one upon x under the root x square minus one. इसका जो दस नंबर का फार्मूला है वो देख लीजिए। अगर y बराबर मान लेते हैं log x दे दिया है, log x base e, तो इसका जो डिफरें डिफरेंशिएट करेंगे तो log x का होता है वन अपान एक्स। ग्यारह नंबर फार्मूला देखिए, y बराबर log x base a, इसका जब डिफरेंशिएट करेंगे अर्थात d y by d x, तो log x base a है ना, तो one upon x log e base a, इसे मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सूत्र है।
दरअसल इस फार्मूले में और ये जो मैं थर्ड नंबर का फार्मूला लिखा हूँ, इसमें ज़्यादातर स्टूडेंट को कन्फ्यूजन रहता है, तो इसे आप अच्छे से देख लेंगे। जहाँ तक मेरा समझ है, इसे आपको अच्छे से समझ लेना चाहिए, क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है पढ़ाने का, मैं अक्सर देखता हूँ कि इसमें जो स्टूडेंट्स होते हैं कन्फ्यूजन हो जाते हैं कि ये टू द पावर एक्स का क्या होता है और ये जो मैंने अभी लिखा लॉग एक्स बेस ए का क्या होता है। ठीक है, तो इस कन्फ्यूजन को आप लोग दूर कीजिएगा। अब आइए मैं ग्यारह नंबर का फार्मूला आपको पढ़ा रहा हूँ। ग्यारह नंबर का फार्मूला, ग्यारह तो सॉरी हो गया है, अब इसके बाद जो नंबरिंग होगा वो ट्वेल्व होगा। तो y बराबर e to the power x, इसका differentiate d y by d x, e to the power x का क्या होता है, e to the power x ही होता है। अगला जो है तेरह नंबर का फार्मूला, वो y बराबर कॉस एक्स, तो इसका जो डिफरेंशिएट करेंगे x के सापेक्ष में तो कॉस एक्स का हो जाता है माइनस ऑफ साइन एक्स हो जाता है। इसके बाद जो चौदह नंबर का फार्मूला है y बराबर कोसेक एक्स, तो d y by d x करेंगे इसका, कोसेक एक्स का होता है minus cosec x into cot x. पंद्रह नंबर का जो फार्मूला है y बराबर काट एक्स, क्योंकि मैंने टेन का ऑलरेडी बता दिया है, तो काट एक्स का हो जाएगा d y by d x minus cosec square x cot x का। सोलह नंबर जो फार्मूला है साइन इनवर्स का हो गया, तो अब मैं बता रहा हूँ कास यूनिवर्स एक्स का, तो d y by d x और कास इनवर्स एक्स का minus one upon under the root one minus x square. सत्रह नंबर का जो फार्मूला है y बराबर कोसेक यूनिवर्स एक्स, तो इसका जो एक्स के सापेक्ष डिफरेंशिएट होगा d y by d x होगा minus one upon x under the root x square minus one. अट्ठारह नंबर का जो फार्मूला है Y बराबर काट यूनिवर्स एक्स, तो d y by d x और काट यूनिवर्स एक्स का minus one upon one plus x square. इसके बाद दो और सूत्र होते हैं। पहला, अगर मान लीजिए y बराबर u into we दो प्रोडक्ट का आपस में गुणा है, तो इसका हम लोग कैसे करते हैं? तो इसका जो डिफरेंशिएट होता है, if any two product multiplication, अगर कोई दो प्रोडक्ट है, कोई दो फलन u और v आपस में गुणा के रूप में है, तो इसका जब डिफरेंशिएट करेंगे x के सापेक्ष में, तो इसका डिफरेंशिएट होता है u को लिखिए d by d x of v plus v को लिखिए d by d x of u. ये इसका महत्वपूर्ण फार्मूला होता है किन्हीं दो फलनों के गुणा के रूप में यदि हो तब। तो इसे भी आपको याद कर लेना चाहिए। और ये 20 नंबर का जो फार्मूला है, ये अगर कोई दो फलन है और आपस में भाग के रूप में है, तो इसका जब हम लोग डिफरेंशिएट करते हैं तो डी वाई डी एक्स बराबर, तो ये देखिए क्या हो जाता है, हर को लिखिए और डिफरेंशिएट कर दीजिए u का, आई अंश को लिखिए और डिफरेंशिएट कर दीजिए v का, अब बटे v का स्क्वायर। तो ये दो और महत्वपूर्ण सूत्र हैं, इनको भी आपको समझ लेना चाहिए। हमें लगता है इससे ज़्यादा आपको अवकलन में और कोई सूत्र पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर इतना आप कवर कर लेते हैं तो मैं ये मानता हूँ कि आपको अवकलन अब आना शुरू हो जाएगा। क्लियर है? तो आपको कुछ नहीं करना है, बस जिस जो प्रोसेस मैं अपना रहा हूँ उसी प्रोसेस से आप लोग फॉलो करते रहिए, और मैं आशा करता हूँ आप MATHEMATICS बहुत अच्छी समझ हो जाएगी आपको। तो एक बार मैं पुनः इसे रिकॉल कर देता हूँ। देखिए, पहला मैंने फार्मूला बताया कि x पे पावर n है तो n x n minus one होता है, इसका कांस्टेंट का जीरो हो जाता है। A to the power x है, इंपॉर्टेंट श्रेणी में है यह, तो a to the power x log a base e होता है। और साइन एक्स का कॉस एक्स होता है, टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स होता है, और सेक एक्स का sec x into tan x होता है। साइन इनवर्स एक्स का one upon under the root one minus x square, और टेन इनवर्स एक्स का one upon one plus x square, sec inverse x का one upon x under the root x square minus one, और लॉग एक्स का वन अपान एक्स होता है कब, जब बेस ई रहता है तब, और log x a base a रहता है तो यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, देख लीजिएगा। यहाँ पे बेस ई था तो वन अपान एक्स था, बेस जब ए होगा तो one upon x log e base a, कुछ इस प्रकार से हो जाएगा।
इसके बाद ई पे पावर एक्स का ई पे पावर एक्स होता है, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स होता है, कोसेक एक्स का minus cosec x into cot x होता है, कॉट एक्स का माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स होता है और कॉस इनवर्स एक्स का minus one upon under the root one minus x square होता है। कोसेक इनवर्स एक्स का minus one upon x under the root x square minus one और काट इनवर्स एक्स का होता है minus one upon one plus x square. दो फलनों का आपस में गुणा हो तो प्रथम को लिखिए द्वितीय का अवकलन और द्वितीय को लिखिए प्रथम का अवकलन। और दो फलन यदि अंश और हर के रूप में हो तो हर और हर को लिखिए और अंश का डिफरेंशिएशन, अंश को लिखिए हर का डिफरेंशिएशन और पूरे में हर का स्क्वायर। तो ये मेरा लेक्चर वन है और ये 2023 और 2024 के लिए मैंने एक न्यू बैच स्टार्ट किया है और जो बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं वो इसका, इस वीडियो का फुल एंजॉय करें। तो मिलते हैं इसके सेकंड लेक्चर में। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों का प्यार बना रहे और इसी प्रकार से चैनल को सपोर्ट कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, नमस्कार।